All right guys, so welcome back to our React JS mini projects. So आज की इस वीडियो में हम लोग कुछ इस तरह का डिजिटल क्लॉक बनाएंगे। सो चलते हैं अपने वी एस कोड की स्क्रीन की तरफ और इसको करते हैं सॉल्व। ऑल राइट गाइस, सो जैसे कि हम लोग अभी अपने वी एस कोड की स्क्रीन की तरफ आ चुके हैं और यहाँ पे मैंने पहले से अपना प्रोजेक्ट जो था वो ओपन करके रखा हुआ था। अगर आप लोगों ने ओपन नहीं किया तो पहले आप ओपन कर लें, या अगर क्रिएट नहीं किया तो पहले क्रिएट कर लें, ठीक है। सो अभी इसकी इम्प्लीमेंटेशन पे चलते हैं प्रोजेक्ट की। ओके, मैं सबसे पहले एक हेडिंग लगा रहा हूँ डिजिटल क्लॉक के लिए, ठीक है। उसके बाद इस डिजिटल क्लॉक में हम लोग जो है ना अपना एक टाइम दिखाते हैं। वेरी सिंपल, टाइम तो बहुत दिखाना बहुत ही सिंपल है, ऐसे ही है। सो मैं एक वेरिएबल बना रहा हूँ यहाँ पे टाइम के नाम से, ठीक है। Let time which is equal to new date. New date क्या करेगा, जो आज की डेट होगी वो हमें जनरेट करके दे देगा। Okay, dot to locale time string, हम लोग यहाँ पे ये वाला मेथड यूज़ करेंगे क्योंकि हमें सिर्फ टाइम चाहिए, डेट नहीं चाहिए। तो to dot to locale time string मैं यूज़ कर रहा हूँ और सिंपली इस डिजिटल क्लॉक के नीचे मैं इसको पेस्ट कर दूंगा। अच्छा, मैं एच वन से इसको एच टू कर रहा हूँ क्योंकि मैं एच वन जो है ना वो टाइम को दिखाना चाह रहा हूँ, जो मेन हेडिंग है वो टाइम यहाँ पे मैं दिखाना चाह रहा हूँ, ठीक है। सो जो टाइम का मैंने वेरिएबल बनाया था मैंने यहाँ पे कर्ली ब्रेसेस में पेस्ट कर दिया और ये मेरे पास टाइम आ गया। बट मुझे इस तरह टाइम नहीं दिखाना, मुझे जो है ना वो डिजिटल फॉर्म में टाइम दिखाना जो कि खुद ब खुद चेंज हो रहा हो। अब मैं इस तरह इसको रिफ़्रेश करूँगा तो फिर ये चेंज होगा, टाइम जो होगा मेरा रिफ़्रेश करने पे चेंज मुझे नहीं चाहिए, मेरा टाइम जो है ना वो ऑटोमेटिकली चेंज होना चाहिए। उसकी जो सेकंड है इवन जो आवर्स उसके होंगे वो ऑटोमेटिकली चेंज होने चाहिए, ठीक है। सो ये रिफ़्रेश करने पे चेंज नहीं होना चाहिए। ओके, सो अभी हम क्या करेंगे, वापस जाएंगे वी एस कोड में और वी एस कोड में जाके हम लोग अपनी स्टेट बनाते हैं। सबसे पहले यूज़ स्टेट जो हमारी होती है हम लोग वो बनाएंगे, ठीक है। सो मैं यहाँ पे कॉन्स लिखूँगा, उसके अंदर जो है ना मैंने इसके बाद स्क्वेयर ब्रैकेट और यूज स्टेट मैंने लिख दिया। ओके, सो इस स्क्वेयर ब्रैकेट के अंदर मैं अपने जो है ना वो दो मैं बना रहा हूँ स्टेट्स जो होंगी, which is current time and set current time, ठीक है। सो जब भी मुझे मुझे स्टेट को अपडेट करना होगा तो मैं सेट करंट टाइम से अपनी स्टेट को अपडेट करूँगा। और इसके अंदर यूज स्टेट के अंदर मैंने जो टाइम लिया हुआ है नीचे, सो मैं वहाँ पे टाइम पास कर रहा हूँ। जो इनिशियल वैल्यू होगी मेरी यूज स्टेट के अंदर वो टाइम होगी, ठीक है। सो अभी नीचे मैंने जो हेडिंग में टाइम था उसकी जगह मैं करंट टाइम कर देता हूँ और मेरी जो यूज स्टेट थी वो ऊपर डिफाइन नहीं थी, पहले मैं उसको डिफाइन भी कर दूँ या इनिशियलाइज मैं कर देता हूँ पहले, ठीक है। सो अभी कंट्रोल एस करेंगे और ब्राउज़र में जाके चेक करते हैं क्या कुछ फ़र्क पड़ा। सो, मतलब पहले मेरे पास टाइम मैं दिखा रहा था, अब मैं उस टाइम की जगह पे मैं वहाँ पे अभी यूज़ स्टेट को जो मैंने हुक बनाई थी, सो मैं वहाँ पे अभी करंट टाइम दिखा रहा हूँ। सो मुझे अब इस टाइम को अपडेट करना होगा, ठीक है। सो मैं अभी क्या कर रहा हूँ, पहले आपको एक दूसरा तरीका बता रहा हूँ बटन के साथ, कि बटन लगा के मैं आपको बताता हूँ कि जब मैं बटन पे क्लिक करूँगा तो तब भी टाइम अपडेट होगा। सो पहले बटन लगा के चेक कर लेते हैं, ठीक है। सो इस बटन के अंदर मैं एक ऑन क्लिक का फंक्शन लगा रहा हूँ, which is update time.
ओके, सो इस अपडेट टाइम को हम लोग यूज़ करेंगे। अब इस अपडेट टाइम का मैं फंक्शन बनाऊंगा ऊपर, const update time which is an arrow function मैं बनाऊंगा यहाँ पे। ओके, एंड जो टाइम हमने ऊपर लिया है विच इज़ न्यू डेट वाला, सो उस टाइम को भी मैं यहाँ पे ना पहले उठा के कॉपी करके मैं पहले यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। और अभी हम क्या करेंगे, जो मैंने स्टेट बनाई है ऊपर, सो मैं इस स्टेट को अपडेट करवाऊँगा। ओके, सो मैं सेट करंट टाइम से उसको अपडेट करवाऊँगा। जब भी मुझे स्टेट चेंज करवानी है, जब मुझे अपडेट करवाना है, तो मैं सेटर से करवाऊँगा, सेट, सेट के फंक्शन से करवाऊँगा उसको। सो मैंने अभी क्या किया, जो सेट करंट टाइम था उसके अंदर मैंने क्या रख दी, जो मैंने डेट बनाई थी वो मैंने रख दी, टाइम की वैल्यू जो थी मैंने वहाँ पे रख दी, टाइम का वेरिएबल मैंने बनाया था मैंने वहाँ पे रख दिया। ओके, सो अभी क्या होगा, जैसे ही मैं इस बटन पे क्लिक करूँगा तो तब मेरा जो टाइम है वो चेंज होगा। जब जब मैं इस बटन पे क्लिक करूँगा, जब जब मेरा ये बटन ट्रिगर होगा और तब तब जो टाइम होगा वो चेंज होगा। ठीक है, तो पहले रिफ़्रेश करने से चेंज हो रहा था, अभी बटन पे क्लिक करने से चेंज हो रहा है। ओके, सो अगर आपको इस तरह का कुछ चाहिए तो आप इस तरह भी बटन के साथ बना सकते हैं, लेकिन हमें इस तरह का नहीं चाहिए हमारे पास, तो इस तरह का डिजिटल क्लॉक हो जो कि ऑटोमेटिकली चेंज हो। ओके, सो उसके लिए मैं एक सेट इंटरवल जो है ना वो यूज़ करूँगा यहाँ पे, और उसमें जो हम टाइम की लिमिट होगी वो सेट कर देंगे कि हर सेक-, हर वन सेकंड के बाद जो टाइम है वो अपडेट हो। सो सेट इंटरवल में मैंने बता दिया उसको कि अपडेट टाइम करो एवरी वन सेकेंड, हर सेकंड के बाद। और बटन की हमें ज़रूरत नहीं है, उसको मैंने रिमूव कर दिया। और जो सेट इंटरवल का आई था वो कैपिटल होना चाहिए सेट इंटरवल का। सो अभी कंट्रोल एस करते हैं और इसको कंट्रोल एस करने के बाद चेक करते हैं। सो अभी फाइनली हमारा जो डिजिटल क्लॉक है वो इम्प्लीमेंट हो चुका है, जो कि खुद ब खुद जो है ना वो अपडेट हो रहा है। वेरी गुड। ओके, सो अभी इसमें थोड़ी सी CSS भी ऐड कर लेते हैं, थोड़ा सा क्लॉक को स्टाइल भी कर देते हैं, सही है। अ, तो मैं इनलाइन स्टाइलिंग ही यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पे। तो डिव के अंदर जो है ना हम लोग स्टाइल दे देते हैं। सबसे पहले तो इसको जो है ना वो सेंटर में लेके आते हैं। अ, इस जो इंटायर डिव है हमारी, मैं उस इंटायर डिव को सेंटर में ले आऊँगा। अ, तो डिस्प्ले फ्लेक्स कर लेते हैं और जस्टिफाई कंटेंट जो होगा ना इसका, अ, वो सेंटर कर देते हैं। Center, C E N T E R, center. Alright, so अभी ये सेंटर में आ गया, लेकिन मुझे एक लाइन में नहीं चाहिए, तो मैं इसको फ्लेक्स की बजाय ग्रिड कर देता हूँ, मुझे ऊपर नीचे ये चाहिए। तो ये डिजिटल क्लॉक हो गया, नीचे मेरा टाइम शो हो रहा है। गुड। मैं इसमें अभी कोई बॉर्डर वगैरह भी ऐड कर देता हूँ। तो इसमें बॉर्डर हम लोग दे देते हैं टू पिक्सल या वन पिक्सल ऐड कर लेते हैं। चलो वन पिक्सल ऐड करके चेक कर लेते हैं पहले। वन पिक्सल सॉलिड, और कलर मैंने जो है ना वो पहले से क्लिप बोर्ड से कॉपी कर लिया था जो मुझे चाहिए, which is orange type shade होगी। सो इसको टू कर लेते हैं अभी, टू पिक्सल, ठीक हो गया।
अभी इसको ज़रा चेक कर लेते हैं कि किस तरह ये लग रहा है। ठीक है, अभी इसमें हम लोग मार्जिन पैडिंग ऐड करेंगे तो ये मज़ीद बेहतर हो जाएगा। सो मैं यहाँ पे मार्जिन they रहा हूँ इसको, परसेंटेज में मैं दूंगा मार्जिन, क्योंकि मुझे ज़्यादा मार्जिन चाहिए इस पर। सो मैं फिफ्टीन परसेंटेज जो है ना वो मार्जिन दे रहा हूँ। स्टाइलिंग आप अपनी मर्ज़ी से करें जिस तरह की आपको पसंद है। मैं बस ज़्यादा फोकस नहीं कर रहा स्टाइलिंग पे। सो फिफ्टीन पिक्सल जो है ना, फिफ्टीन परसेंट मैंने इसको स्टाइलिंग दे दी, सॉरी मार्जिन दे दिया, और जो इसकी पैडिंग होगी वो मैं इसको फाइव परसेंट दे रहा हूँ। और उसके बाद हम इसको कुछ बैकग्राउंड कलर वगैरह भी ऐड कर देंगे, और बैकग्राउंड के बाद जो उसका फ़ॉन्ट का कलर है वो भी ऐड कर देंगे लास्ट में। तो ये आ गया इसमें बैकग्राउंड कलर। सो ये भी मैंने कॉपी किया हुआ था कलर पहले से, मैंने इसको पेस्ट कर दिया। और जो इसका कलर होगा वो वाइट होगा, hash tag F F F F, ठीक है। सो अभी इसको सेव करके चेक कर लेते हैं। हमारा जो है ना वो क्लॉक अभी काफ़ी अच्छा लग रहा है स्टाइल होने के बाद। सो I hope कि आपको ये डिजिटल क्लॉक जो हमने आज बनाया वो आपको पसंद आया होगा। सो अगर आप इस तरह की मज़ीद वीडियोस चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। सो मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।